बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ग्रेड वन ऑक्सफोर्ड इंग्लिश का आज हम लेसन पढ़ेंगे माई कैट। माई कैट एक बिल्ली के बारे में पोइम है, लेकिन ये असल में बिल्ली नहीं, एक बिल्ला है जिसे पोइम में एज आ मेल कंसीडर किया गया है। और इसके आगे भी हम देखते हैं कि इसके कौन से ऐसे वर्ड हैं जिससे पता चलता है कि ये मेल है। Like his, his name is Rish, his fur is white. So मैं इसको इसी तरह पढ़ूँगी कि ये एक बिल्ला है। सबसे पहले हम पढ़ेंगे words to know. Catch, catch mean पकड़ना, फर बालों वाली खाल, हंट्स शिकार करना, स्मार्टर चालाक। तो इसकी रीडिंग करते हैं। I have a cat, मेरे पास एक बिल्ला है। His name is Rish, इसका नाम रिश है। His fur is white, उसकी खाल या बाल सफ़ेद हैं। एंड ही लाइक्स फिश, और वो मछली पसंद करता है। He hunts and walks about my house, वो मेरे घर में चलता फिरता और शिकार करता है। जब हम कोई पोइम पढ़ते हैं तो उसमें अक्सर ऐसे होता है कि जब टू लाइंस को ट्रांसलेट करते हैं तो सेकंड वाली लाइन की ट्रांसलेशन जो है वो फर्स्ट में हमें यूज़ करनी पड़ती है। जैसे है ही हंट्स एंड वॉक्स, वो शिकार करता चलता फिरता, लेकिन लास्ट में है मेरे घर में। सो इसकी ट्रांसलेशन इस तरह करेंगे कि मेरे घर में वो चलता और शिकार करता है। He is always out to catch a mouse, वो हमेशा घर से बाहर रहता है एक चूहा पकड़ने के लिए। I play with him and keep him clean, मैं इसके साथ खेलती और इसे साफ रखती हूँ। A smarter cat you have never seen, एक चालाक बिल्ली या एक चालाक बिल्ला आपने नहीं देखा। इसमें कहा जा रहा है कि इतना चालाक बिल्ला आपने पहले कहीं नहीं देखा होगा। यहाँ पिक्चर में एक घर दिखाया गया है जहाँ पर ये बिल्ला रहता है और वहाँ से ये वहाँ चलता फिरता है, शिकार करता है, ढूंढता है, लेकिन बाहर आता है इसे कहीं माउस नजर। इसके बाद है बच्चों इसकी एक्सरसाइज। एक्सरसाइज में पहला क्वेश्चन जो है वो भी इसी बारे में है कि इज़ रिश मेल और फीमेल।
रिश मेल है या फीमेल है? तो पहले इसकी थोड़ी सी डेफिनेशन है कि मेल किसे कहते हैं। Male is a word used for a boy or man. Male एक ऐसा लफ्ज़ है जो किसी लड़के और आदमी के लिए इस्तेमाल होता है, जबकि female is a word for a girl or woman. जबकि फ़ीमेल एक ऐसा लफ्ज़ है जो हम किसी लड़की या औरत के लिए इस्तेमाल करते हैं। We use it to refer to animals और हम एक जानवर के लिए इट का वर्ड यूज़ करते हैं। अब देखें कि यहाँ जो यूज़ किया गया है ना इसके लिए, रिश के लिए वो हिज़ यूज़ किया गया है। तो इसका मतलब है हिज़ हम बॉय और मैन के लिए यूज़ करते हैं, तो जो रिश है वो मेल हुआ, क्योंकि किसी भी मेल के लिए हम ही और हिज़ इस तरह के वर्ड यूज़ करते हैं। तो पहला क्वेश्चन जो है, is Rish male or female? दूसरा है does Rish have hair or fur? क्या उसके बाल हैं या वो उसके ऊपर खाल है? तो इसका मतलब है ये जो फ़र है उसकी सॉफ्ट नरम बालों वाली फ़र, इसको फिर खाल ही कहते हैं। What does Rish do in the house? घर में रिश क्या करता है? और what do you think Rish does outside to mouse outside the house? जब रिश घर से बाहर जाता है तो आपके ख्याल में वो किस लिए जाता है? Is Rish clever? क्या रिश चालाक है? In your own word say what Rish is like. अब आप खुद अपने अल्फाज में बताएंगे कि रिश जो है वो कैसा है और वो क्या पसंद करता है। Recite the poem in class with actions. इस नज़म को एक्शंस के साथ अपनी क्लास में इसे पढ़िए। जिस तरह के कोई रिश, कोई बच्चा है तो वो खड़ा होता है और वो बिल्ली के हाथों से एक्सप्रेशन बनाता है कि एक बिल्ली है और वो उसे क्या पसंद है, फ़िश का फिर वो बनाता है और वो घर से बाहर जाती है, इस तरह के एक्शंस। तो बच्चों ये क्वेश्चंस के आंसर हैं। पहला question, is Rish male or female? Rish is male. Next है, does Rish have hair or fur? Rish have fur. इसके बाद है, what does Rish do in the house? घर में रिश क्या करता है? He hunts and walks. वो शिकार करता है और चलता है, इन इधर उधर चलता फिरता भी रहता है और शिकार भी करता है। इसके बाद है, what do you think Rish does does outside the house? जब वो घर से बाहर जाता है तो वो क्या करता है?
और वो किस लिए घर से बाहर जाता है? टू कैच अ माउस, एक चूहा पकड़ने के लिए। इसके बाद है is Rish clever? Yes he is clever. क्योंकि वो चालाक है, इसका जिक्र पोएम में भी है, तो इसका आंसर भी यही होगा, यस ही इज़ क्लेवर। बच्चों अगला क्वेश्चन है अरेंज द लेटर। लेटर्स जो यहाँ लिखे हुए हैं इनको हमने अरेंज करना है, अरेंज द लेटर्स। और ये जम्बल्ड वर्ड कहला, कहलाते हैं जिनके लेटर्स जो हैं वो आगे पीछे दिए हों और बच्चे इसे अरेंज करते हैं। पहला है टी ए सी, तो उसका करेक्ट होगा C A T cat. Next R U F F U R fur. S H I F, इसका करेक्ट है F I S H fish. U S H O E, तो करेक्ट वर्ड है H O U S E house. U S O M E, इसकी करेक्शन है M O U S E और ये वर्ड बना mouse. Y A L P, तो बच्चों आपने इसको ये बिल्कुल एक सीक्वेंस में जा रहा है, P L A Y play. S H U N T hunt, ये भी इसी तरतीब से है, एच यू एन टी लिख के एस को आगे लिखा गया है, हंट्स। थोड़ा कन्फ्यूजन वर्ड्स हैं लेकिन हैं इजी। इसके बाद है एम ए एन ई, तो यहाँ ये है N A M E name. तो ये बच्चे जम्बल्ड वर्ड थे जिनको बच्चों को खुद करना चाहिए, थोड़ा सा ट्राई करें और उसको बुक को सामने रख के पोएम में से उनको तलाश करें। नेक्स्ट है बच्चों प्रपोजिशन का यूज़। प्रपोजिशन में है अंडर, ऑन, डाउन और अप। अब हम इनको यूज़ करेंगे कि कहाँ डाउन लगना है, कहाँ अप लगना है। सबसे पहले आप देखिए अनवर इज़, अनवर कहाँ है? अनवर यहाँ लॉग के ऊपर एक लकड़ी के ऊपर बैठा है। तो किसी भी चीज़ के लिए जब वो ऊपर हो दूसरी चीज़ के तो उसके लिए ऑन का जो वर्ड है प्रपोजिशन यूज़ की जाती है। इसके बाद देखिए अनवर जो है वो दरख्त के ऊपर चढ़ रहा है। Anwar is climbing up the tree, ऊपर अप, इसलिए इसकी प्रोनाउंसिएशन में अप आएगा, Anwar is climbing up the tree.
सी पे है the leaf is falling down, पत्ता नीचे गिरता है या गिर रहा है, तो इसके लिए डाउन नीचे के लिए है, इसलिए यहाँ हम यूज़ करेंगे the leaf is falling down. Down की प्रपोजिशन हम यूज़ करेंगे। नंबर फोर पे है the ant is under the leaf. ये देखिए एक पत्ता है और इसके नीचे जो चीज़ है वो आंट है। तो जो भी किसी चीज़ के नीचे, जैसे चेयर के नीचे अगर कैट होगी तो उसे हम कहेंगे the cat is under the chair. अगर टेबल के नीचे कैट है या कोई भी चीज़ पड़ी हुई है उसे हम कहेंगे the cat is under the table. और अगर टेबल के ऊपर कोई बुक रखी हुई है तो हम उसे कहेंगे the book is on the table. कोई चीज़ अगर किसी दूसरे ऑब्जेक्ट के ऊपर रखी हुई है तो वहाँ हम ऑन यूज़ करेंगे और अगर उसके नीचे है तो वहाँ अंडर। अब यहाँ ऊपर के लिए हमने हमेशा अप यूज़ करना है और नीचे के लिए डाउन यूज़ करेंगे। तो बच्चों उम्मीद है कि आपको ये प्रपोजिशन समझ आ गई होगी कि कहाँ हमने अप लगाना है। जैसे छत पर चढ़ रहा है या सीढ़ियों पर है तो हम अप ऊपर के लिए अप यूज़ करेंगे और वो सीढ़ियों से नीचे आ रहा है तो उसके लिए डाउन। इसी तरह ये देखिए अनवर लॉक के ऊपर है उसके लिए ऑन और लीफ के नीचे आंट है तो उसके लिए अंडर। यहाँ है बच्चों एक्सरसाइज डी में रीड द वर्ड्स अलाउड। यहाँ है कुछ वर्ड जो कि सी एच और एस एच की आवाज़ निकाल रहे हैं। आप आपको पता होगा सी एच से च की आवाज़ निकलती है, यानी उर्दू लेटर जो हरूफ तहजी है चे उसकी आवाज़ और एस एच से शीन की आवाज़। और इसको हम बोलेंगे इसकी आवाज़ से चिप, चिन, चॉप, चैप। और फिर ये एस एच है, इससे शिप, शिन, शॉप और शॉर्ट। इसमें बच्चों आप खुद भी और वर्ड बना सकते हो, जैसे श से शो या शू बना सकते हैं, सी एच से चेयर, इस तरह के वर्ड्स कुछ और भी इससे बनते हैं। इसके बाद है टी एच से वर्ड बनाना। टी एच थ, T H I C K thick, T H I N thin, W I T H with, C L O T H cloth, अब है B O T H both T H E the इस तरह के भी वर्ड हैं बेशुमार जो हम बना सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट है जिनके शुरू में भी टी एच लगाया गया है, जैसे दिस दिस का दीज दोज भी बन सकता है दिस का दैट और दी। तो बच्चों को सिर्फ ये पहचान करवाने के लिए कि टी एच किस तरह का साउंड निकालता है, ये था या ध का साउंड निकालता है। नेक्स्ट है बच्चों एक्सरसाइज सी में एक्टिविटी है। Talk about your pets if you do not have a pet which pet would you like. अपने किसी पालतू जानवर के बारे में बताएं। अगर आपने घर में कोई पालतू जानवर या परिंदा पाला हुआ है और उसके बारे में आप बताइए। अगर आपके पास कोई पेट नहीं है तो आप कैसा पेट रखना पसंद करोगे और क्यों। How will you look after it और आप उसकी कैसे लुक आफ्टर करोगे, देखभाल करोगे। What will it eat और ये क्या खाएगा। Where will it sleep और कहाँ सोएगा। तो बच्चों यहाँ हमने बताना है कि अगर हमारे पास कोई पेट है, कोई पालतू जानवर है तो हम उसे उसकी केयर कैसे करते हैं, और अगर नहीं है तो फिर उसको आ, हम कौन सा पालतू जानवर अपने घर में रखना पालना पसंद करेंगे और फिर उसकी कैसे लुक आफ्टर करेंगे, उसको कहाँ सुलाएंगे, ये सारा हमने बताना है। इसका ये एक्टिविटी है। तो बच्चों आ, मैंने लिखा है जैसे अपने अकॉर्डिंग टू लिखा है, जिन बच्चों के पास घर में कोई पालतू जानवर है वो उसके बारे में लिख सकते हैं। मैंने लिखा है माय पेट और I have a parrot, मेरे पास एक तोता है। He lives in my home, वो मेरे घर में रहता है। I give him food and water, मैं उसे खुराक और पानी देता हूँ या देती हूँ। He sleeps in his cage, वो अपने पिंजरे में सोता है। I keep it with care, I keep it with care. मैं इसको ज़्यादा भी लिख सकती थी लेकिन ग्रेड वन के लिए इतना इनफ है क्योंकि बच्चे बहुत छोटे हैं और उनको बताना ये याद करवाना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो बच्चों इसकी जगह पे आप कोई भी लिख सकते हो, I have a cat भी लिख सकते हो, जैसे है ये he lives in my home, तो सेम इसी तरह। और यहाँ है कि he sleeps in his cage, तो आप कोई और जगह का भी बता सकते हो क्योंकि जो कैट है वो केज में तो नहीं सो सकती। और दूसरी चीज़ ये है बच्चों के हमने शुरू में पढ़ा था रिश जो है वो मेल है और उसके लिए ही यूज़ किया हुआ था और हिम यूज़ किया था। और साथ ही ये भी लिखा हुआ था कि एनिमल्स के लिए इट यूज़ किया जा सकता है और नॉन लिविंग थिंग्स के लिए बहुत से लोगों के जहन में ये कंसेप्ट है कि नॉन लिविंग थिंग्स के लिए इट यूज़ होता है।
और एनिमल्स के लिए भी इट यूज़ होता है, लेकिन यहाँ क्यों ही और हिज़ और इस तरह कि एक लड़का जैसे या एक इंसान की तरह इनको पेट को जो है उनको प्रोनाउंस किया गया है। तो बच्चों ये है कि जब हम किसी ख़ास चीज़ का ज़िक्र करते हैं, अपने किसी ख़ास पालतू जानवर का, तो उसके लिए हम ही या शी लगा सकते हैं। अगर बिल्ली है तो उसके लिए हम शी लगा सकते हैं। अदरवाइज़ अगर हम ओवरऑल सबका ज़िक्र करें कि जैसे कौ का ज़िक्र करते हैं कि गाय एक पालतू जानवर है, तो उसके लिए हम इट ही यूज़ करेंगे। It gives milk, cow is a useful animal, it gives milk, वो दूध देती है। तो ये चूँकि हमारा अपना एक पर्टिकुलर पेट होता है, ख़ास एक पेट के बारे में हम बता रहे होते हैं, एनिमल के बारे में, तो इसलिए उसके लिए ही और शी हम यूज़ कर सकते हैं। तो इसके बाद है बच्चों, अगला है, यहाँ एक इंस्ट्रक्शंस ही है यहाँ बस, what should you do if a pet scratches or bites you. अब क्या करोगे अगर एक पालतू जानवर जो आपके घर में रहता है वो आपको पंजा मार दे, आपको खराशें आपके हाथ पे लगा दे या काट ले, तो आप क्या करोगे? Read the information in the following boxes. यहाँ जो बॉक्सेस में इंफॉर्मेशन है उनको केयरफुली पढ़िए। सबसे पहले है clean the area with with soap and water. जहाँ कोई आपका पेट जो है वो आपको स्क्रैच कर दे या काट ले तो आपने उस एरिया को, उस जगह को अच्छी तरह साबुन से पानी के सामने करके तो इसको वॉश करना है ताकि उसके जो जर्म्स हैं वो उसके ऊपर से उतर जाएं। उसके बाद है अप्लाई मेडिसिन ऑन इट, और घर में उस वक्त जो भी आपको मेडिसिन मिलती है उसको उसके जर्म्स ख़त्म करने वाली वो उसके ऊपर आपने लगानी है। और नंबर थर्ड पे है cover it with the band-aid, कोई भी पट्टी के साथ हमने इसको जल्दी से कवर कर लेना है। और फिर है if it still hurts go to the doctor, और अगर फिर भी ये आपको तकलीफ़ दे रहा है तो फिर आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए। और नेक्स्ट ये है कि मेक श्योर कि आपने जो भी मेडिसिन उस पर अप्लाई करनी है वो आपने किसी बड़े की मदद से करनी है, क्योंकि बच्चे जो हैं उनको ख़ुद से ये सारा कुछ नहीं करना चाहिए। तो बच्चों माई कैट चैप्टर कंप्लीट होता है। इंशाल्लाह मिलेंगे नेक्स्ट चैप्टर के साथ। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।